Hello everyone, welcome back to my channel. तो कैसे हो आप सब? होपफुली सभी अच्छे होंगे, सभी मस्त होंगे, सभी खुश होंगे। तो ये जो वीडियो है ये है जिस दिन मैं Dmart गई थी उसी दिन का वीडियो है। तो शाम की करीबन छः सवा छः बजे का टाइम हो रहा था और इसके पहले वाले वीडियो में मैंने अपनी Dmart का जितना भी शॉपिंग था वो सब कुछ आपके साथ में शेयर किया था। और आने के बाद में वही खाना वाना बनाया, खाना वाना खाया, क्लीनिंग किचन की और ये सब काम मेरा हो गया था। और उसके बाद में मैं जा रही थी बच्चों को पढ़ाने के लिए, तो उसी बीच में बच्चों ने मुझे बोला कि हमको कुछ मीठा खाना है, मीठा खाना है, कुछ ठंडा खाना है, मतलब पीना है यूँ। तो अभी बच्चों के एग्ज़ाम चल रहे हैं तो मैं उनको आइसक्रीम और ये सब तो नहीं दे सकती हूँ। तो मैंने सोचा कि चलो कुछ ऐसी चीज़ बना देती हूँ जो बच्चे भी खुश हो जाए और मेरा भी काम हो जाए। तभी Dmart जब जाते हैं ना तो इतना सारा सामान हमारे पास में होता है, पूरा स्टॉक जो है ना वो कंप्लीट होता है। तो हम हमारे मन में मतलब जो जो भी चीज़ें हम सोचते हैं ना वो हम बना सकते हैं। तो मैंने सोचा चलो बच्चों को ओरियो शेक पसंद है तो बना देते हैं, लेकिन थोड़ा सा उसको आ, अलग तरीके से बनाऊंगी ताकि बच्चे खुश हो जाएंगे। तो मैंने पाँच से सात बिस्किट ले लिए ओरियो के और उसके बाद में उसके अंदर मैंने थोड़ा सा कोको पाउडर डाल दिया था जो उसको काफ़ी ज़्यादा क्रीमी बनाएगा और काफ़ी अच्छा टेस्टी बनाएगा। बिल्कुल कोल्ड कॉफ़ी होती है ना, बिल्कुल उसी तरीके का टेस्ट आएगा। और उसके बाद में थोड़ी सी शुगर और थोड़ा थोड़ा सा दूध डाल के मैं उसको अच्छे से मिक्सर में घुमा लूँगी। और पाँच मिनट भी नहीं लगते ये वाला ओरियो शेक जो है वो बनाने में। कौन कौन बनाता है ओरियो शेक मुझे ज़रूर बताना। और फिर उसके बाद में उसको अच्छे से गार्निश भी करके दूंगी ताकि बच्चे ना खुश हो जाएंगे इसको देख के। तो बच्चों के चल रहे हैं अभी क्वार्टरली एग्ज़ाम, तो बच्चे अपनी पढ़ाई में लगे हुए हैं। और जैसे ओरियो शेक में लेकर आई तो बच्चे जो है वो बहुत ज़्यादा खुश हो गए थे। मतलब ओरियो शेक तो खैर बनता ही रहता है, ऐसा नहीं, लेकिन जिस तरीके से मैं गार्निश करके लाई थी ना तो बस वो चीज़ देख के बच्चे जो है खुश हो जा हो गए। और जब बच्चे खुश होते हैं तो फिर हमारी खुशी तो वो अपने आप ही निकल के आती है। तो बच्चे अभी बस अपना ओरियो शेक एंजॉय करेंगे और अब मैं उनको कुछ देर पढ़ाऊंगी और उसके बाद में अब मैं आपसे मिलूंगी नेक्स्ट डे।
गाइस आपको पीना है तो पी लो। कितना अच्छा बहुत अच्छा बना है। बहुत ज्यादा ही अच्छा बन गया है। <laughs> कुछ ज्यादा अच्छा बन गया है।
तो अब मैं आपसे मिल रही हूँ नेक्स्ट डे इवनिंग। हाँ जी, इवनिंग में मिल रही हूँ। मॉर्निंग में मैंने कुछ भी शूट नहीं किया था क्योंकि इसके एक दिन पहले वाला जो दिन था ना वो काफ़ी ज़्यादा हेक्टिक हो गया था। मतलब सुबह से कंटिन्यूस काम काम हो रहे थे। फिर मैं Dmart भी गई थी, उसके बाद में मैंने Dmart का shopping haul video भी आपके साथ शेयर किया, बच्चों को स्टडी कराई। तो उस चक्कर में मतलब बहुत ज़्यादा मुझे थकान हो गई थी, तो मैंने नेक्स्ट डे थोड़ा सा रेस्ट लिया था। और मॉर्निंग में मैंने ज़्यादा कुछ बनाया भी नहीं था, इडली और सांभर ही बनाया था। और जो इडली का मैंने मिक्सचर तैयार किया था तो थोड़ा सा मैंने एक्स्ट्रा कर दिया था। और अभी मैं इसका कुछ अच्छा और कुछ बनाने वाली हूँ और ये आप ज़रूर देखना, रेसिपी काफ़ी अच्छी लगेगी आपको। तो करीबन इसके अंदर मैंने तीन कटोरी सूजी ले ली थी और उसके अंदर डेढ़ से दो कटोरी दही डाल दिया था। तो दही जो है वो थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में मैंने डाला था ताकि अब जो मैं रेसिपी बनाऊंगी उससे ये काफ़ी अच्छी बनेगी। और उसके बाद में पानी डालकर और मैंने गोल तैयार कर दिया था। और इसके अलावा एक आध चीज़ें और डाली थी, एक चम्मच शुगर डाली थी, एक से दो चम्मच तेल डाला था मैंने, छोटा चम्मच होता है वो, और नमक। ये चीज़ें मिक्स करके और मैंने रख दिया था। और करीबन चार से पाँच घंटे हो गए थे इस मिक्सचर को पड़े हुए। और अभी मैंने खाली उसको अच्छे से फेंट दिया है। और फेंटने के बाद में अब जो अपना इडली कुकर की जो अंदर ट्रे आती है ना ये वाली, इसके ऊपर मैं थोड़ा सा अच्छे से तेल वेल लगा के इसको ग्रीस कर दूँगी। तो मैं बना रही हूँ sooji ke dhokle, लेकिन थोड़ा सा ये स्पेशल रहेगा। रेसिपी आप आगे देखना और फिर मुझे बताना कि क्या आप भी इसी तरीके से बनाते हो क्या। और पहले ही मैंने इडली कुकर चढ़ा दिया था ताकि अच्छे से पानी गर्म हो जाए। और ट्रे में डालने से जस्ट पहले मैंने इसके अंदर डाल दिया था थोड़ा सा खाने का सोडा। बस खाने का सोडा जो है वो डालते में ही तुरंत ही मिक्सचर को अगर आप डाल देंगे ना स्टीम करने के लिए ना, तो फिर बहुत ज़्यादा फ्लफ़ी बनते हैं ढोकले। तो बस अभी मैं इसको चढ़ा दूँगी, सभी चीज़ें अंदर डाल दी है और उसके बाद में इसकी लीड लगा के और उसको 20 मिनट तक अच्छे से पकने देंगे मीडियम फ्लेम पर। और लीड के ऊपर मैंने इस तरीके से कपड़ा जो वो लगा दिया ताकि बिल्कुल भी स्टीम बनने पर जो पानी की ड्रॉप्स होती है ना वो ढोकले के ऊपर ना गिरे और वो सोगी सोगी ना हो। तो 20 मिनट हो गए हैं और अब देखिए कि कितना अच्छे से फूला है ये ढोकला। और मैंने थोड़ा सा जो नाइफ़ है वो डाल के चेक भी कर लिया था तो अच्छे से वो पक गए हैं, मतलब अच्छे से वो हो गए, स्टीम हो गए हैं। अब इसको ट्रे को सारी निकाल दिया है, ठंडे होने देंगे और तब तक इसके लिए लगाएंगे हम स्पेशल वाला तड़का। हाँ जी, तो ये जो ढोकले हैं इसकी स्पेशलिटी यही है कि इसके लिए मैं बहुत ही अच्छा सा तड़का लगा रही हूँ। तो थोड़ा सा मैंने ज़्यादा क्वांटिटी में ऑयल ले लिया है, हींग डाला है, राई डाला है, जीरा डाला है, ढेर सारी हरी मिर्ची और ढेर सारे डाले हैं करी पत्ते। और हरी मिर्ची जो है वो मैंने जो बिल्कुल तीखी वाली होती है ना वो यूज़ में ली है, क्योंकि सूजी के जो ढोकले होते हैं वो तो मतलब बहुत ज़्यादा उसमें कुछ टेस्ट होता नहीं है। अब इसका जो तड़का रहेगा ना बस उसी से ही इसका बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। और जब सभी चीज़ें अच्छे से फ्राई हो गई तो मैंने इसमें थोड़ा सा लाल मिर्ची का पाउडर, थोड़ा सा नमक डाला है और थोड़ा सा इसके अंदर हल्दी पाउडर भी मैं डालूंगी अभी आगे, और थोड़ा सा पानी डाल के इसको अच्छे से पकने देंगे। और हल्दी जो है वो ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालो, नहीं भी डालेंगे तब भी ढोकले का कलर जो है वो अच्छा आएगा। और बहुत ज़्यादा यदि आपको तीखा नहीं खाना पसंद है तो लाल मिर्ची को स्किप कर सकते हैं, या फिर हरी मिर्ची की क्वांटिटी को कम करके थोड़ी सी लाल मिर्ची डालें तो लाल मिर्ची से एक्चुअली जो कलर है ना वो काफ़ी अच्छा आएगा। और अब ये ढोकले ठंडे हो गए तो मैं लगाऊंगी इसके ऊपर कट। और बस ये कट लगाने से आपको दिख रहा होगा कि कितने फ्लफ़ी से बने हैं, मतलब एकदम जालीदार। मैं आपको बताऊंगी भी। अच्छा, एक चीज़ मैंने इसमें एक और ऐड करी थी, वो था आधी कटोरी जितना चावल का आटा। तो जब मैं अभी मिक्सचर तैयार कर रही थी ना उस टाइम पे तो मैंने नहीं डाला था मॉर्निंग में, और जब मैं अभी थोड़ा सा मतलब तीन चार घंटे मैंने रखने के बाद में इसके अंदर थोड़ा सा चावल का आटा डाल दिया था और उससे लिटरली इतने फ्लफ़ी और इतने जालीदार ये ढोकले बने थे ना। आप देखिए कितने अच्छे से वो निकल के आ रहे हैं, बिल्कुल भी चिपके नहीं है। एक एक ढोकला जो है वो अलग अलग है और एकदम जालीदार सा बना है, ठीक है। अगर आपके पास में चावल का आटा नहीं है तो आप क्या कर सकते हो कि जब आप मिक्सचर तैयार करते हो ना, उस टाइम पे ही थोड़ा सा चावल जो होता है उसको अच्छे से धो के और उसको पीस के और आप डाल दो अंदर। अच्छे से पीसना, उसका बारीक सा पेस्ट टाइप का बन जाए और उसके बाद में सूजी के साथ में मिक्स करके तीन चार घंटे पहले ही उसको गोल बना के रख दो और उसके बाद में थोड़ा सा इनो या फिर खाने का सोडा जो भी डाल के आप उसको मतलब फटाफट से अगर आपको फर्मेंटेशन करना है तब इस तरीके से इंस्टेंटली फर्मेंटेट जो है वो कर सकते हैं। और अब ये तड़के के अंदर सारे ही ढोकले डाल के उसको अच्छे से हिला देंगे। तो मतलब इसका जो कलर इतना अच्छा आया ना, कैमरे में भी पता नहीं मुझे इतना अच्छा नहीं लग रहा है, लेकिन इतना अच्छा उसका कलर और उसे कई गुना ज़्यादा टेस्टी वाले ढोकले बने थे। ठीक है तो मैं हमेशा अपनी रेसिपी की तारीफ़ खुद ही कर लेती हूँ। आप लोग करते हो, कम कम ही कमेंट आते हैं, लेकिन हाँ अगर ये वाली रेसिपी आपने ट्राई नहीं करी है तो एक बार प्लीज़ ज़रूर ट्राई करना और कौन इस तरीके से ढोकले जो है बनाता है वो भी मेरे साथ में शेयर करना। और बच्चों के टिफ़िन के लिए तो आप समझ लीजिए कि बेस्ट रेसिपी बच्चों को बहुत पसंद आती है। मेरे बच्चे तो मतलब फ़ैन हो गए थे। अच्छा इसको आप ऐसे भी खा सकते हो मतलब बिना कोई चटनी वटनी के साथ में। मैंने इसके साथ में नारियल की चटनी बनाई थी, बाकी आप खाली ऐसे भी खाएँगे क्योंकि इसके अंदर मैंने लाल मिर्ची और हरी मिर्ची डाली है तो काफ़ी अच्छे बने थे। अब जब रेसिपी अच्छी बनती है, कोई भी डिश अच्छी बनती है ना तो उसकी प्लेटिंग जो है वो भी बहुत ख़ास होनी चाहिए। तो चलिए फटाफट से कर देते हैं इसकी प्लेटिंग। तो बहुत ही गज़ब के ढोकले बने थे, सबको बहुत अच्छे लगे थे और थोड़े से मैंने ज़्यादा बनाए मतलब ये बचे नहीं है, थोड़े ज़्यादा ही बनाए थे क्योंकि जल्दी ही खाना खा लिया था और फिर मुझे पता है कि जब इस तरीके की चीज़ें खाते हैं ना तो फिर भूख लग जाती है थोड़ी देर में बच्चों को। तो फिर बच्चे जब अभी वैसे भी स्टडी करते हैं तो उनको भूख थोड़ी ज़्यादा ही लगती है। तो बस अभी मैंने थोड़े से एक्स्ट्रा बनाए हैं तो जब उनको भूख लगेगी तो वो खा लेंगे। और मॉर्निंग में जब मैंने इडली सांभर बनाया था ना, तभी मैंने नारियल की चटनी बनाई थी। तो नारियल की जब चटनी बनती तो पूरा नारियल एक साथ में लगता नहीं, आधा ही नारियल की ज़रूरत होती है। तो ये आधा जो नारियल बच गया है उसको मैं इस तरीके से स्लाइस करके और ये एयर टाइट डब्बा है, एयर टाइट की भी कोई ज़रूरत नहीं है, नॉर्मल कोई भी डब्बी आपके पास में हो ना, स्टील की हो, प्लास्टिक की हो, वॉट उसमें आप भर के और उसको डीप फ्रीज़ में रख दीजिए, फ्रीज़र में रखना है मतलब। तो जब भी आपको चटनी बनानी होगी तो इस तरीके से नारियल जो है उसके स्लाइस अगर करे हुए रहते हैं ना, तो चटनी बनाने के टाइम पे सोचना नहीं पड़ता। और मेरे फ्रीज़ में तो एनी टाइम इस तरीके से स्लाइस करके पड़े ही रहते हैं। तो बस इस टाइम पे सबका खाना वाना हो गया था, सब काम मतलब आप समझ लीजिए हो ही गया था और बर्तन भी साफ़ हो गए, किचन क्लीन हो गया। तो लास्ट में मैंने सोचा कि चलिए सिंक को भी अच्छे से क्लीन कर देते हैं। तभी कुछ दिन पहले मैंने आपके साथ में एक वीडियो शेयर किया था जिसमें मेरा जो गैस स्टोव था जिसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा दाग धब्बे लग रहे थे, तो मैंने ये वाले पाउडर से उसको क्लीन करा था और लिटरली गैस जो था वो इतना अच्छे से चमक गया था जैसे कि नया होता है ना, बिल्कुल उस तरीके का हो गया था।
और ये है ना पीताम्बरी वाला पाउडर ही, जिससे कि आप वो तांबे के बर्तन वगैरह साफ़ करते हैं ना, ये वही वाला पाउडर है। तो मैंने सोचा कि चलो आज सिंक को भी क्लीन कर देते हैं। तो मैंने पूरे ही सिंक के अंदर थोड़ा सा पाउडर जो वो डाल के अच्छे से रगड़ दिया। इवन इसके आसपास की जो टाइल थी ना, वहाँ पर भी मैंने डाल दिया था। और जो स्क्रब होता है उसे अच्छे से रगड़ा और थोड़ा सा डिश वॉश जेल डाल के मैंने अगेन उसको अच्छे से साफ़ कर दिया था। और तो उसके बाद में अब आप देखना कि ये जो, ये अपनी जो सिंक है ना, वो कितनी अच्छे से चमक गई थी। तो आप भी अगर आपकी किचन की सिंक है उसमें अगर कोई दाग धब्बे हैं या फिर अच्छे से डीप क्लीनिंग करना चाहते हैं तो वीक में एक बार इस तरीके से ज़रूर क्लीन कीजिए। अब बहुत अच्छे से सिंक जो है वो क्लीन हो जाती है। तो करीबन शाम की साढ़े सात, पौने आठ बजे का टाइम हो रहा था। घर के तो मेरे सारे ही काम हो गए थे और बच्चे उधर पढ़ रहे हैं, उनको खाली मैं मतलब टिक करके आ गई हूँ कि क्या क्या चीज़ें उनको लर्न करनी तो वो उनकी पढ़ाई जो है वो करते रहेंगे। तो बच्चे ट्यूशन जाते हैं तो मुझे खैर बहुत ज़्यादा पढ़ाना नहीं होता, लेकिन हाँ जब एग्ज़ाम टाइम होता है तो मैं थोड़ी सी मतलब नज़र उनके ऊपर ज़रूर रखती हूँ। और बस अब मैं करूँगी अपना ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वाला काम। तो ग्रोसरी की चीज़ें तो मैं सब Dmart से लेकर आ गई थी और अब बारी आती है इन सबको अपनी अपनी जगह पर लगाने की, ठीक है। और लगाने के पहले मैं ये सारा का सारा सामान अंदर लेकर आ गई हूँ। और ये वाला सजेशन भी आप में से ही मुझे किसी ने दिया था कि आप बाहर जो है वो सामान मत खाली करा करो, नहीं तो डबल काम हो जाता है, पूरे होल से सारा सामान फिर से अंदर लेकर आना। तो मैं ना पहले तो किचन में रख के ही करती थी, लेकिन अब होता क्या है कि जो भी चीज़ें लाते हैं तो मुझे आपके साथ में शेयर करनी होती है। तो मुझे वो पूरी दुकान जो है वो बाहर लगानी ही होती है हॉल में, और फिर वहीं से मैं सोचती हूँ कि सामान उठा उठा के फटाफट से उनको अपनी अपनी जगह पे रख लूँ। तो इसीलिए मुझे ये सामान बाहर फैलाना पड़ता है। लेकिन अब ये वाला सामान मैं कल लेकर आ गई थी, तो कल मैंने पूरी दुकान लगा दी थी, आपके साथ शेयर कर दिया था और अगेन मैंने इनको बैग के अंदर भर दिया था। तो अभी मैं सभी चीज़ें अंदर लेकर आ गई हूँ और अभी सभी चीज़ों को मैंने ना अलग अलग कर दिया है। तो जो क्लीनिंग के जितने भी प्रोडक्ट थे उनको मैंने अलग रख दिए हैं और उसके अलावा कुछ सामान ऐसे हैं जो बिल्कुल अभी ख़त्म हो गए हैं, तो मुझे उनको डिब्बों में रिफ़िल करना पड़ेगा, वो अलग कर दिए हैं। और उसके अलावा कुछ सामान ऐसा है कि जिसको मुझे अभी पाँच दस दिन तक खाली करने की ज़रूरत नहीं, देखने की ज़रूरत नहीं, तो उनको भी मैंने अलग कर दिए हैं। तो इस तरीके से अलग अलग करने से अब मुझे फटाफट से पता चल जाएगा कि किस चीज़ को मुझे कहाँ रखना है और कैसे रखना है। अच्छा, मेरा जो किचन है वो काफ़ी ज़्यादा छोटा है, आपने देखा ही होगा कि छोटा है, लेकिन हाँ हमने उनके अंदर फर्नीचर बहुत अच्छे से बना के रखे हैं, तो सभी चीज़ों को मैं बहुत अच्छे से manage करके रख ही लेती हूँ। और ये क्लीनिंग के जितने भी सामान हैं उनको मैं ये वॉश बेसिन के नीचे हमने कैबिनेट बना रखा है फर्नीचर, उसके अंदर जमाती हूँ। तो जितनी भी पहले की जो साबुन वगैरह या कुछ भी पड़ा हुआ है तो उसको मैंने आगे की तरफ रख दिया ताकि उनका यूज़ हम पहले कर लेंगे, और जो मैं सामान अभी लेके आई हूँ लेटेस्ट में उनको मैं रख दूँगी पीछे की तरफ। और हार्पिक की जो मैं दो बॉटल्स लेकर आई थी तो भी हाल फिलहाल में दोनों ही वॉशरूम में पड़ी हुई है थोड़ी थोड़ी, तो उनको भी मैंने रख दिया है। डिटर्जेंट पाउडर जो है वो डिब्बे के अंदर ख़त्म भी हो गया था और पहले वाली जो थैली थी उसमें थोड़ा सा ही बचा हुआ है, तो उसको मैंने खाली कर दिया ताकि अननेसेसरी अंदर जो है वो जगह मतलब ख़राब ना हो। और नया वाला जो मैं पाउडर, डिटर्जेंट पाउडर का जो बड़ा सा पैकेट लाई हूँ वो भी मैंने अंदर रख दिया है। और उसके बाद में जो टूथपेस्ट था वो भी खाली हो गया था। अभी आपने देखा ही होगा कि दो तीन वीडियो पहले विहान जो था वो बेलन से उसके ऊपर घुमा के और सारे ही पेस्ट को उसने आगे किया था और ये वाली ट्रिक मैंने ही बताई थी और वो उससे ना बच्चे सीख गए थे। और कम से कम चार दिन हो गए हम लोग उसी टूथपेस्ट का यूज़ कर रहे हैं। चार दिन तो मतलब ऐसा लग रहा था कि अब वो फेंकने लायक हो गया, जबकि वो फेंकना नहीं हुआ था, उसमें बहुत सारा पेस्ट बचा था। तो चार दिन तक हमने यूज़ किया, लेकिन अब वो ख़त्म हो गया है। तो मैं ये जम्बो वाला पैक लाई थी, उसमें से मैंने एक पेस्ट निकाल के रख दिया है और बाकी मैं फर्नीचर के अंदर ही रख दूँगी। और उसके बाद में जो खाने के सोडे का दो पैकेट लाई थी, तो एक पैकेट जो था वो भी मैंने क्लीनिंग वाला जो डब्बा है उसके अंदर खाली करके रख दिया है। तो इस तरीके से सभी चीज़ों को मैंने अच्छे से अरेंज कर दिया क्लीनिंग का। और अब मैं आई हूँ अगेन किचन में। तो शक्कर जो है वो तो खैर बिल्कुल ख़त्म हो ही गई थी, मैंने आपको बोला भी था। तो पाँच किलो से ऊपर शक्कर मैं मतलब लेकर आई थी। तो एक जो एक किलो का डब्बा जो बाहर मेरे रूटीन में मैं यूज़ में लेती हूँ, तो कुछ शक्कर मैंने उसमें भर दी थी और बाकी जो है वो मैंने ये बड़े वाले डब्बे के अंदर भर दी है, ठीक है। और अब उसके बाद में जैसे कि ना चावल है, तो वो चावल जो थे वो भी मेरे ख़त्म हो गए थे। अच्छा, एक चीज़ बहुत अच्छी हो गई थी कि जितने भी डब्बे थे ना वो मैंने वॉश करके रखे हुए थे पहले से ही ना, तो काम बड़ा आसान हो जाता है यदि आप पहले से ही मतलब डिब्बों वगैरह को क्लीन करके रखते हो तो फिर सामान को ना जमाने में और भरने में टाइम नहीं लगता है। तो मैंने शक्कर भर दी है। उसके बाद में ये चावल वाली पेटी है, तो ये भी खाली हो गई थी, इसको भी मैंने वॉश करके ही रखा हुआ था। तो जो डेली रूटीन में जो मैं चावल यूज़ में लेती हूँ वो मैंने थैली सहित उस पेटी के अंदर रखे हैं, क्योंकि अभी आजकल मतलब बारिश का ही मौसम चल रहा है हमारे यहाँ पर, भरोसा नहीं कभी भी हो जाती है, कभी भी कम होती है, कभी ज़्यादा होती है, तो इसकी वजह से मतलब कीड़े जो है उनका पड़ने का डर थोड़ा ज़्यादा ही रहता है। और मुंबई में तो वैसे भी इतनी मॉइस्चर वाली गर्मी होती है, वो भी ऐसी होती है, बारिश के टाइम पे भी ऐसा ही मौसम होता है, तो चीज़ें बहुत जल्दी ख़राब होती है। तो मैंने थैली सही थी उसको उसके अंदर रख दिया है। और उसके बाद में एक और चावल मैं लेकर आई थी जो लॉन्ग ग्रेन वाले होते हैं, तो उसको भी मैं इस बड़े वाले डब्बे के अंदर रिफ़िल कर दूँगी। अच्छा, जितने भी भारी भारी हेवी वाले जो सामान है, मतलब जो ज़्यादा क्वांटिटी में है, वो मैंने बिल्कुल नीचे वाले फर्नीचर के अंदर भरे हैं ताकि बहुत ज़्यादा फर्नीचर पर लोड ना पड़े और वो ख़राब ना हो। तो इस तरीके से ये पूरा कैबिनेट मेरा अच्छे से जम गया है और सभी डिब्बों को मैंने अच्छे से पहुँच के फिर रखा है। और अब उसके बाद में बारी आती है सूजी की। तो सूजी जो है वो मैं तीन पैकेट लाई थी एक एक किलो के। तो एक पैकेट मैंने मॉर्निंग में ही जब इडली सांभर बनाया था तब खोल दिया था, तो थोड़ी सी जो सूजी बची हुई थी वो मैंने डब्बे में भर दी है। तभी डिब्बा जो है वो आधा ही मैंने भरा है क्योंकि ये डब्बे को अभी क्लीन करना बाकी है। तो जब ये सूजी ख़त्म हो जाएगी तो डब्बे को क्लीन करके और फिर मैं बाद में भर दूँगी। उसके बाद में ये चाय पत्ती है, तो ये चाय पत्ती भी पहले वाला पैकेट है तो इसमें थोड़ी सी ही थी, तो उसको मैंने भर दी है। और जब ये डिब्बा खाली हो जाएगा तो इसको वॉश करके फिर मैं पूरा अच्छे से भर दूँगी।
उसके बाद में ये मूंगफली के दाने हैं, तो मूंगफली के दाने जो है, खैर ये डब्बा मैंने अभी ही साफ़ किया था, ज़्यादा दिन नहीं हुए, तो इसके लिए मैंने पहले से ही थोड़े से पड़े हुए थे और उसी के अंदर मैंने ये दूसरे जो नए वाले लेकर आई थी ना, ये भी भर दूँगी। और इसको ये खैर ये डब्बा जाएगा फ्रीज़ के अंदर। तो कुछ चीज़ें जो होती है ना वो बाहर बहुत जल्दी ख़राब हो जाती है, तो उनको मैं फिर फ्रिज के अंदर ही रखती हूँ। तो ये सब चीज़ें तो खैर मैंने भर दी है। और अब वो वाले सामान कि जो मुझे अभी हाल फ़िलहाल में काम नहीं आने वाले हैं, तो उनको मैं कहाँ रखती हूँ, तो ये भी बहुत बड़ा एक क्वेश्चन होता है। तो इनको देखो मैं कहाँ पे रखती हूँ। ये बड़ा वाला जो फर्नीचर है इसके अंदर मैंने दो बड़े बड़े से कंटेनर रखे हुए हैं। अच्छा, जो भी मारवाड़ी फैमिली से मुझे देखते होंगे ना, उन्हें पता होगा कि ये जो स्टील का बड़ा सा बर्तन है ना, जिसको हम बोलते हैं स्टील की टंकी, ठीक है, ये हर मारवाड़ी के घर के अंदर मेरे ख्याल से होती ही होती है। हमारे वहाँ तो उदयपुर में कल्चर है कि इस तरह की स्टील की जो टंकियाँ होती है ना, तीन तीन चार चार सबके घर में होती है। पानी भी इसी में भरा जाता है। इसके अलावा जो कुछ बड़े मतलब ज़्यादा क्वांटिटी में जो सामान वगैरह होते हैं ना, वो भी इसी के अंदर ही भरे जाते हैं। तो खिचा पापड़ वगैरह ये सब चीज़ें हम लोग है ना इन्हीं तरीके के कंटेनर में भरते हैं। लेकिन यहाँ मुंबई में फ्लैट में इतनी ज़्यादा जगह नहीं होती, तो मैं बहुत ज़्यादा भर के नहीं रखती हूँ। मेरे पास में इस तरीके के दो स्टील की टंकी है और एक छोटी टंकी है। तो ये जो टंकी है, तो जो फर्नीचर है उसमें मैं ना स्टील की टंकी पहले नीचे की तरफ रखती हूँ और उसके ऊपर रखती हूँ ये बकेट। तो ये पेंट वाली बकेट है, जब घर में हमारे पेंट हुआ था ना, जब घर बना था, तो ये काफ़ी अच्छी रहती है, मजबूत भी रहती है और इसके ऊपर अच्छी खासी लीड भी होती है। तो इसको भी हम फेंकते नहीं है, वॉश करके अच्छे से इसको मैंने पाँच छः दिन तक धूप में रख दिया था ताकि इसमें कोई भी स्मेल ना हो, और उसके बाद में इसके अंदर हम सामान आराम से भर सकते हैं। तो जो स्टील की टंकी है वो रहती है नीचे की तरफ, तो उसके अंदर मैंने वो सामान रखे हैं जो मुझे अभी पाँच दस दिन तक या पंद्रह दिन तक काम में नहीं आएंगे, या फिर जो ज़्यादा क्वांटिटी में सामान लेकर आई हूँ ना, जैसे कि सूजी के तीन पैकेट है तो एक पैकेट तो मैंने खाली कर दिया है और दो पैकेट और बचे हैं, तो जो एक पैकेट रहेगा वो मैं बकेट के अंदर रखूँगी और एक को रखूँगी मैं स्टील की टंकी के अंदर। और इसके अलावा जैसे कि नूडल्स का एक पैकेट है वो काफ़ी पुराना हो गया, तो उसको मुझे बनाना ही पड़ेगा दो चार दिन में, तो वो मैंने बकेट में रखा है। इसके अलावा जो मैक्रोनी पास्ता लेकर आई थी वो भी मैंने बकेट के अंदर रख दिया है। जो मैगी के जो पैकेट्स हैं वो भी रखे हैं। मतलब कहने का मतलब ये है, मैं डिटेल में थोड़ा आपको इसके लिए बता रही हूँ क्योंकि मेरे पास में कमेंट आते हैं कि आप इतना सारा जो ग्रोसरी का सामान लेकर आते हो ना, उनको manage किस तरीके से करते हो। तो मैंने ना बहुत से वीडियो में देखा भी है कि इतने सारे कंटेनर की दुकान जो है ना वो लेडीज़ें घर में लगा के रखती है, और कई बार ऐसा होता है कि उन सारे कंटेनर को वो ना देख भी नहीं पाते, मतलब वहाँ तक पहुँच भी नहीं पाते हैं, और कई चीज़ें जो होती है ना वो ख़राब हो जाती है और उनको फेंकनी पड़ती है। तो ज़्यादा अच्छा है कि आप इतने सारे कंटेनर की दुकान लगाने के बजाय जो आपके रूटीन में सामान काम में आते हैं उनके लिए आप कंटेनर्स लेके आओ, और बाकी आप इस तरीके के बड़े बड़े से जो डिब्बे होते हैं या कंटेनर्स होते हैं उनके अंदर आप चीज़ों को बिना खोले हुए, मतलब मैंने पैकेट सहित ही रख दिए हैं ताकि वो ख़राब नहीं होंगे और जब ज़रूरत होगी तब मैं उनको खोल लूँगी। तो इससे हमारा पैसों की सेविंग भी हो जाती है, टाइम की सेविंग भी हो जाती है, क्योंकि हमको बार बार है ना ना चीज़ों डिब्बों को खो देखना नहीं पड़ता है कि इतने सारे डब्बे हैं, उनको खोल खोल के देखेंगे, उनको वॉश करेंगे।
तो समय की बर्बाद भी, बर्बादी भी होती है, पैसों की बर्बादी भी होती है। तो आप ये वाला जो मैंने वीडियो आपके साथ में शेयर करने के पीछे मेरा मकसद यही था कि आप, अगर आपका भी किचन छोटा है, सामान कम है, तो आप किस तरीके से उनको ऑर्गेनाइज़ करके रख सकते हैं। उसके बाद में ये देखो मखाना का जो दो पैकेट था, तो एक पैकेट तो मैंने अंदर रख दिया और एक पैकेट मैंने बाहर रखा है, क्योंकि उसको मैं आजकल में अच्छे से सेक के रख दूँगी, भून के रख दूँगी। उसके बाद में जो दालें हैं, दो तरह की दाल ही मैं लेकर आई थी, चवले की लाई थी और एक उड़द की दाल। तो उसको मैंने स्टील के डब्बे में थैली सहित रख दी और थैली रखने के पहले मैंने डब्बे के अंदर जो वो लक्ष्मण रेखा होती है ना, वो घुमा दी है ताकि क्या कहते हैं ना, कीड़े वगैरह नहीं होंगे। तो आप इस टाइम पे सोचोगे कि दालों के अंदर लक्ष्मण रेखा कौन डालता है, तो दाल के अंदर नहीं डाला है मैंने, डिब्बे के अंदर डाली है और दाल जो है वो थैली के अंदर है, ठीक है। तो वो बिल्कुल भी उस लक्ष्मण लक्ष्मण रेखा के टच में नहीं आ रही है। तो इस तरीके से चीज़ें भर दी है। इसके अलावा पोहे और कुछ एक आध चीज़ें हैं वो मुझे छान कर और फिर डब्बों में भरनी है, तो वो फिर मैं मॉर्निंग में करूँगी। और जो बच्चों के जितने भी खाने पीने के स्नैक्स के जो आइटम रहते हैं वो मैं बिल्कुल ये फर्नीचर, ऐसे फर्नीचर में रखा है जहाँ पर बच्चे इजीली पहुँच पाते हैं। तो बिस्किट्स वगैरह मैंने इन्हीं फर्नीचरों के अंदर रख दिए हैं और जो भी वेफर वगैरह जो चीज़ें पड़ी थी वो सब मैंने जमा दी है। अब विनेगर की एक बॉटल लेकर आई थी, तो हाल फिलहाल में इसकी ज़रूरत नहीं है क्योंकि मेरे पास में एक और बॉटल पड़ी हुई है, तो इसको मैं पीछे की तरफ रख दूँगी। तो इस तरीके से मैंने अपने जितने भी ग्रोसरी का सामान था उनको अच्छे से जमाया है। और आप बात नहीं मानेंगे कि ये सब काम करते करते रात की बारह बज गई थी। हाँ जी, बहुत टाइम लग गया था मुझे, क्योंकि बीच बीच में बच्चे जो है वो स्टडी कर रहे थे तो मुझे उनके पास में भी जाना पड़ रहा था। और उसके बाद में ये Dmart के जितने भी बैग है तो उनको मैं हर महीने वॉश नहीं करती हूँ, क्योंकि हर महीने वो गंदे नहीं होते, दो तीन महीने में एक बार वॉश कर देती हूँ। तो ये तीन जो बैग है ये काफ़ी ज़्यादा मजबूत है और जब भी Dmart जाती हूँ तो मैं यही वाले बैग लेकर जाती हूँ। तो इन तीनों को मैं एक बैग के अंदर करके और लपेट के रख दूँगी, ताकि नेक्स्ट टाइम जब मैं Dmart जाऊँगी तो फिर मुझे ढूँढने नहीं पड़ते हैं कि मैं कौन सा बैग लेके जाऊँ या मैंने कहाँ पर रखा हुआ है। तो इनकी जगह जो है वो भी मैंने फ़िक्स की हुई है। और ये टाइम पे मतलब जैसा भी डांट रहे थे कि तू क्या पूरी रात ही काम करती रहेगी क्या, लेकिन एक बहुत बड़ा काम जो था वो मेरा इस टाइम पर हो गया था, क्योंकि अभी इतना मेरे पास में काम था नहीं, बच्चे भी अपनी स्टडी कर रहे थे, तो मैंने सोचा कि चलो आराम आराम से काम जो है वो हो जाएंगे। तो घड़ी मैंने आपको बता ही दी है रात की बारह बज गई है, लेकिन तसल्ली ये थी कि एक बहुत बड़ा काम जो है वो मैंने निपटा दिया इतनी रात को। और इस टाइम पे मेरा किचन जो था वो बहुत अच्छे से क्लीन हो गया था और सिंक मेरी क्लीन थी। और ये कुछ शाम को फ्रूट्स वगैरह लेकर आए थे तो ये भी मैंने वॉश करके बाहर कपड़े पर फैला के रख दिए हैं, ओवरनाइट ऐसे ही रहेंगे और फिर मैं नेक्स्ट डे इनको अपनी अपनी जगह पे लगा दूँगी। तो चलिए इसी के साथ में ही आज का ये छोटा सा वीडियो करते हैं यहीं पर एंड। वीडियो का कोई भी चीज़ आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करके मुझे थोड़ा सा मोटिवेट ज़रूर कर देना। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया तो इंस्टाग्राम पर ज़रूर फॉलो करना।